नमस्कार और welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. Now recently एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है जिसके बारे में आप सबको बताना चाहिए। pakistan ने यहाँ पर ओपनली ब्लेम किया है इंडियन गवर्नमेंट को for the attack on Chinese nationals. यहाँ पे आप देखोगे सीएनएन भी इसको कवर कर रहा है, पूरा इंटरनेशनल मीडिया इसको कवर कर रहा है, क्योंकि ना सिर्फ pakistan, इस बार चाइनीज मीडिया, चाइनीज सरकारी मीडिया भी भारत को ब्लेम कर रहा है विद pakistan. यहाँ पे देखो लिखा है, pakistan के जो विदेश मंत्री हैं इन्होंने ब्लेम किया है अफगानिस्तान और भारत को for suicide attacks on Chinese workers. और फिर यहाँ पे आप देख पाओगे Global Times, Chinese Communist Party का ऑफिशियल माउथपीस है ये। यहाँ पर लिखा है कि pakistan की इस स्टेटमेंट के बाद जब pakistan के विदेश मंत्री ने भारत और अफगानिस्तान की करंट गवर्नमेंट का यहाँ पे नाम लिया, उसके बाद चाइना के विदेश मंत्री ने ये बात बोल दी है कि चाइना अपोज करता है एनी फोर्स, चाहे कोई भी देश हो, अगर वो आतंकवाद का इस्तेमाल करता है जियोपॉलिटिकल गेन्स के लिए, तो ये एक बहुत ही गलत एग्जाम्पल सेट किया जा रहा है। और आगे आप अगर पूरा आर्टिकल पढ़ोगे, अभी आपको दिखाऊंगा, तो वहां पर पहली बार चाइना के सरकारी मीडिया ने रॉ का मेंशन किया है और ये भी यहाँ पर कहा है कि इंडिया यहाँ पर सीपैक को तोड़ने की कोशिश कर रहा है। मगर सबसे पहले यहाँ पे आपको जो क्रोनोलॉजी है समझनी होगी, तब आप अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि जो यहाँ पर स्टेटमेंट है बाय pakistan और चाइना, ये मैटर क्यों करती है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमको जाना होगा चौदह जुलाई 2021 को। इस तारीख को एक ब्लास्ट हुआ pakistan के अपर खोहिस्तान डिस्ट्रिक्ट में। यहाँ पे आप अगर देखोगे ये है हमारा प्यारा भारत और यहाँ पे आप देख पाओगे ये pakistan है। ये यहाँ पर pakistan का अपर खोहिस्तान एरिया है और यहाँ पर इनका एक डैम बन रहा है आज के समय, डासू डैम। तो डासू डैम में आज के समय चाइनीज वर्कर्स भी काम कर रहे हैं, पाकिस्तानी वर्कर्स भी काम कर रहे हैं। नाउ इस डैम की कंस्ट्रक्शन साइट पे जाते समय जिस बस में चाइनीज इंजीनियर्स थे वहां पे ब्लास्ट हुआ और करीब नौ चाइनीज इंजीनियर्स की यहाँ पर मौत हो गई। ये एक बहुत बड़ा इंसिडेंट था। इनिशियली pakistan ने पूरी कोशिश करी कि इस इंसिडेंट को ये डाउन प्ले कर दे और यहाँ पर चाइना को ये बोले कि ये बस एक एक्सीडेंट है, यहाँ पे आतंकवाद बिल्कुल नहीं हुआ। pakistan के विदेश मंत्रालय ने ऑन रिकॉर्ड ये कहा था कि जो ये बस का ब्लास्ट हुआ है ये हुआ है because of mechanical failure, यहाँ पर आतंकवाद का कोई भी एंगल नहीं है। मगर चाइना ने यहाँ पर pakistan की स्टेटमेंट को रिजेक्ट कर दिया और यहाँ पर यह कहा कि हमारे हिसाब से आतंकवाद का यहाँ पर एंगल है, हमारे नौ इंजीनियर्स यहाँ पे मारे गए हैं, हम इस बात को इग्नोर कर नहीं सकते, हम अपनी टीम यहाँ पर भेजेंगे pakistan में और हम जांच पड़ताल करेंगे कि क्या यहाँ पर ये एक्सीडेंट हुआ है या फिर ये एक आतंकवादी हमला था। और ना सिर्फ चाइना, एक्चुअली वर्ल्ड बैंक ने भी उसके बाद अपनी एक टीम भेजी यहाँ पर और इस पूरी साइट की इन्वेस्टिगेशन करी। अब यहाँ पे आप कहोगे वेट, वर्ल्ड बैंक अपनी टीम यहाँ पर क्यों भेजेगा? क्योंकि जो ये डासू डैम प्रोजेक्ट है इसकी टोटल कॉस्ट है रफली आप कह सकते हैं 4.5 बिलियन यूएस डॉलर्स और इस अमाउंट का बहुत ही बड़ा हिस्सा वर्ल्ड बैंक फाइनेंस कर रहा है। करीब 700 से लेकर 800 मिलियन डॉलर्स यहाँ पर वर्ल्ड बैंक फाइनेंस कर रहा है, तो उनके फाइनेंस प्रोजेक्ट में अगर प्रॉब्लम आती है, वहाँ पे जो वर्कर जा रहे हैं काम करने के लिए उन पे अटैक होता है, तो वर्ल्ड बैंक भी यहाँ पे हो जाता है इन्वॉल्व। तो जो वर्ल्ड बैंक की टीम है वो भी यहाँ पर गई, पूरे डैम की जो सिक्योरिटी है इसको एनालाइज किया और pakistan को वार्निंग दी कि इन द फ्यूचर हम आपको लोन नहीं देंगे अगर इस टाइप के ब्लास्ट होते हैं हमारे फंडेड प्रोजेक्ट्स के आसपास। और इवन चाइना ने भी यहाँ पर यह कह दिया कि जब तक इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं हो जाती तब तक डासू डैम पर हमारे वर्कर भी काम नहीं करेंगे। और उसके बाद हमने ये भी देखा कि बहुत सारे जो चाइना में इंजीनियर्स हैं, जो चाइना में वर्कर्स हैं, आज के समय गन्स या किसी टाइप की एक राइफल कैरी करके घूमते हैं अपनी प्रोटेक्शन के लिए, ताकि वो खुद को बचा पाए in case of an attack. So यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि जो 14 जुलाई को अटैक हुआ था, it was a huge attack और इसका इम्पैक्ट वर्ल्ड बैंक से लेकर चाइनीज गवर्नमेंट हर तरफ देखने को मिला। नाउ यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि इनिशियली pakistan ये बोलता रह गया कि ये एक आतंकवादी हमला नहीं है, ये बात सबने यहाँ पर नोटिस करी। उसके बाद pakistan अब यहाँ पर क्लेम कर रहा है कि नहीं, ये एक आतंकवादी हमला था, और ना सिर्फ ये एक आतंकवादी हमला था, ये था एक सुसाइड अटैक। और pakistan के विदेश मंत्री ने यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा है pakistan की कैपिटल में कि अफगानिस्तान की ज़मीन से आतंकवादी आए थे, इनको फंड किया था अफगानिस्तान की गवर्नमेंट ने, इंडिया ने इनको इंटेलिजेंस इनपुट दिया और तरीके से इनकी हेल्प करी, और जिन लोगों ने ये अटैक कैरी आउट किया वो थे तहरीक तालिबान के। नाउ यहाँ पे मैं आपको ये बता दूं, pakistan इंटेंशनली यहाँ पर भारत का नाम इसलिए ले रहा है क्योंकि ये ओपनली कहना नहीं चाहते कि इनके देश में भी अब तालिबान का काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, चाहे वो अफगान तालिबान ना हो, ये तहरीक तालिबान है, pakistan तालिबान है, मगर pakistan की गवर्नमेंट ये बोलना नहीं चाहती ओपनली कि जो अफगानिस्तान में हो रहा है इसका नेगेटिव इम्पैक्ट इनके देश में भी पड़ना स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पर यह भी नोटिस किया जा रहा है कि पहली बार, अ, चाइनीज गवर्नमेंट, ना सिर्फ चाइनीज गवर्नमेंट एक्चुअली चाइनीज, अ, सरकारी मीडिया भी यहाँ पर अब भारत सरकार पे आरोप लगा रही है। यहाँ पे आप अगर देखेंगे इसका आर्टिकल, अ, ग्लोबल टाइम्स का, तो यहाँ पर ये ओपनली लिखते हैं। मैं कहूँगा इसलिए ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। मेरे ख्याल से अब टाइम आ चुका है कि इंडिया प्रॉपरली चाइना और pakistan दोनों को रिप्लाई करे और बताए कि एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में कौन सा देश है, आतंकवाद का आरोपी यहाँ पर कौन है, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में डेजिग्नेटेड आतंकवादियों को किस देश ने कितनी बार बचाया है। क्योंकि यहाँ पर अब साफ दिख रहा है कि pakistan और चाइना मिलकर एक नैरेटिव बुनेंगे और रॉ का नाम काफ़ी बार लेंगे, अफगानिस्तान की गवर्नमेंट का नाम काफ़ी बार लेंगे और कोशिश करेंगे कि ओवरऑल इंडिया का नाम यहाँ पे आ जाए आतंकवादी हमले में और इससे इंटरनेशनली भारत की भी रेपुटेशन खराब हो। तो यहाँ पे आप देखोगे ग्लोबल टाइम्स ने अपने आर्टिकल में openly research and analysis wing का भी मेंशन यहाँ पर कर दिया है। हालांकि उन्होंने ये कहा है कि pakistan कह रहा है कि जो इंडिया का रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है रॉ, ये यहाँ पर इन्वॉल्व था। अफगानिस्तान की जो सिक्योरिटी एजेंसी है national directorate of security NDS, ये भी यहाँ पर इन्वॉल्व थी। और फिर जो इनकी सरकारी यूनिवर्सिटी है उनके थ्रू अब यहाँ पर ये बुलवा रहे हैं कि इंडिया और अफगानिस्तान अब कोशिश कर रहे हैं कि सी पैक रुक जाए, सी पैक की जो प्रोग्रेस है ये यहाँ पर रुक जाए, क्योंकि डासू डैम ये पार्ट है सी पैक का, और अगर चाइनीज़ वर्कर्स pakistan में सेफ नहीं फील करेंगे तो सी पैक के प्रोजेक्ट भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। और फिर आगे ये, ये भी ऐड करते हैं कि अफगानिस्तान और इंडिया के रिलेशन भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगेन जब ये कहते हैं अफगानिस्तान तो करंट अफगानिस्तान गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं, अशरफ गनी की सरकार की बात कर रहे हैं, तालिबान की बात नहीं कर रहे। Taliban is all together different. तो ग्लोबल टाइम्स ये भी क्लेम करता है कि अगर इस टाइप का हमला, इस, इस टाइप का ब्लास्ट अगर कोई देश कैरी आउट कर सकता है विद इन pakistan, तो या तो ये अफगानिस्तान होगा या इंडिया ही हो सकता है, क्योंकि दोनों देश जानते हैं कि pakistan की इंटरनल पॉलिटिक्स क्या है, किस तरीके से यहाँ पे अपने लोग भेजने हैं। तो ये मैं कहूँगा बहुत ज़्यादा सीरियस आरोप है भारत पर। और आई थिंक अब टाइम आ चुका है कि यूएस के साथ मिलकर हम लोग यहाँ पर चाइना को प्रॉपरली ब्लेम करें फॉर वेरियस इश्यूज। ताइवान के इशू को लेकर, तिब्बत के इशू को लेकर हम अभी भी बहुत ज़्यादा चुप हैं, वेयर चाइना बहुत वोकली इंडिया की आलोचना कर रहा है। तो आई थिंक अब टाइम आ चुका है कि pakistan के साथ साथ हम चाइना को भी ब्लेम करें for the rise of terrorism in South Asia. और ऐसा नहीं है कि ये न्यूज़ अभी ख़त्म हुई है, चाइना ने यहाँ पर यह भी क्लेम किया है कि pakistan के पास प्रॉपर एविडेंस है और इंटरनेशनल फोरम में pakistan बहुत ही जल्द जो भी यहाँ पर कंट्रीज इन्वॉल्व थी उन पर एक्यूजेशन भी लगाएगा। तो देखना होगा यहाँ पर कि pakistan की गवर्नमेंट यहाँ पे क्या सबूत प्रेजेंट करती है और क्या इंटरनेशनल कम्युनिटी pakistan और चाइना के इस ब्लेम को सीरियसली लेंगी या फिर नहीं। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि Unacademy की फ्रीडम सेल इस वक्त चल रही है। सिंपली यहाँ पर जाओ, कमेंट सेक्शन में पिन कमेंट में आपको मिलेंगे यहाँ पे दो लिंक, यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं Unacademy का special combo pack. Combo pack में खासियत यह है कि सिर्फ एक परचेज से आप तैयारी कर पाओगे यूपीएससी प्रीलिम्स, मेंस, ऑप्शनल की। आप अगर कॉम्बो से बाहर तीनों कोर्सेज अलग अलग परचेज करोगे तो आराम से आपको दस हज़ार से ऊपर रुपये एक्स्ट्रा पे करने होंगे। तो एक तो यहाँ पर वैसे आपकी सेविंग हो गई थ्रू कॉम्बो, इसके ऊपर एडिशनल डिस्काउंट आपको मिलेगा अगर आप यहाँ पर प्रोमो कोड यूज़ करते हैं PD10, the prices will fall even more. So use the promo code PD10 and save your money. So इसी नोट के साथ ये है यहाँ पर वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.